दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 25 अप्रैल की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कल की वीडियो से क्वेश्चन पूछूंगा, जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना होगा। क्वेश्चन है, किसे राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय में सैन्य सलाहकार के तौर पर नियुक्त किया गया है? तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। पांचवी भारत गुयाना संयुक्त आयोग की बैठक कहाँ आयोजित हुई? तो पहले क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों, कहाँ पर हुई है? जॉर्ज टाउन में, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन आता है, केंद्र सरकार ने पशु जन्म नियंत्रण नियम यानी कि एनिमल बर्थ कंट्रोल रूल्स 2023 नोटिफाई किया, इसमें क्या प्रावधान है? दोस्तों, इसमें प्रावधान है कुत्तों के स्थानांतरण की अनुमति नहीं दी जा सकती, आवारा कुत्तों की नसबंदी और टीकाकरण, एंटी रेबीज कार्यक्रम लागू करना, यानी कि उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर डी रहेगा क्वेश्चन नंबर टू का सही उत्तर। तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री आता है, उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के सभी सरकारी वाहनों को इलेक्ट्रिक वाहनों यानी कि ईवी में बदलने का लक्ष्य क्या तय किया है? तो तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा 2030 तक, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर आता है, किस सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम यानी कि पीएसयू को अप्रैल 2023 में मिनी रतन श्रेणी वन का दर्जा मिला? तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा solar energy corporation of India को, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव आता है, किस देश ने अपने बेस्टल डे सैन्य परेड में भारतीय प्रधानमंत्री को आमंत्रित किया? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा फ्रांस, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर। देखिए, अगर आप लोगों को PDF Download करनी है तो Only Top Study App को डाउनलोड कर लीजिए और फाइव स्टार की रेटिंग कर देंगे तो आपको PDF फ्री में मिलना स्टार्ट हो जाएगी करंट अफेयर की।
बाकी जो हमारी जो पेड PDF है दोस्तों 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF, ये मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में आपको मिल जाएगी हमारी वेबसाइट, हमारे व्हाट्सअप नंबर और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके। इस PDF में आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाते हैं, जैसे कि history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK। तो इस PDF से पढ़ के आप लोग किसी भी एग्ज़ाम की कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। बाकी क्लासेस के टाइमिंग को भी नोट कर लीजिएगा। छठा क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी को यूएस में deputy under secretary of defence नियुक्त किया गया है? तो छठे क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा राधा एंगर प्लम्ब, यानी कि राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। छठे क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन आता है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने भारत का पहला heavy lift logistic drone launch किया है? तो उड़ीसा इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एट आता है, हाल ही में किसे भारत डायनामिक्स लिमिटेड के सीएमडी के रूप में नामित किया गया है? तो आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, ए माधव राव, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन आता है, हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस देश के सॉरी देश से 300 मिलियन डॉलर के हथियार खरीदे हैं? तो नौवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अमेरिका से, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन आता है, हाल ही में जियो सिनेमा ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो देखिए, अगर आप लोग इस सेशन को रेगुलर देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें। अपने भाई बहन दोस्त जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उन तक भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दिया करें। तो दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा रोहित शर्मा को, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आता है, हाल ही में कौन सबसे अधिक तालाबों और जलाशयों वाले राज्यों की सूची में शीर्ष पर रहा है? तो ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? पश्चिम बंगाल, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर बारह आता है, हाल ही में भारत सरकार ने कहा फोर जी मोबाइल टावर राष्ट्र को समर्पित किए हैं? तो बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों अरुणाचल प्रदेश, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में भारतीय सेना ने सैन्य कर्मियों को चीनी भाषा का प्रशिक्षण देने के लिए किस यूनिवर्सिटी के साथ समझौता किया है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा?
तेजपुर यूनिवर्सिटी, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आता है, हाल ही में किस देश में जीतगढ़ी पर्व मनाया गया है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों नेपाल में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आता है, हाल ही में किस आ, की विधानसभा में फैक्ट्री यानी कि फैक्ट्री संशोधन अधिनियम 2023 पारित किया गया है? तो किसकी विधानसभा में दोस्तों ये आपको बताना है। राइट आंसर रहेगा तमिलनाडु विधानसभा में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दोस्तों आता है आपका, हाल ही में नारायण प्रसाद सऊद ने किस देश के नए विदेश मंत्री के रूप में कार्यभार संभाला है? तो सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? नेपाल के, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आता है, हाल ही में कौन सा आईआईटी तंजानिया में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित करेगा? तो सेवनटीन क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? आईआईटी मद्रास, यानी कि दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा। सेवनटीन क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एटीन आता है, World Bank logistic performance index 2023 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा दोस्तों? थर्टी एट, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आता है, प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और पूर्व सांसद त्रिलोचन कानूनगो का संबंध किस राज्य से है? तो उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? उड़ीसा से है दोस्तों, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आता है, third Khelo India university games का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? उत्तर प्रदेश में, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये तो थे हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, गंगा पुष्करालू त्योहार का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। जो इसका सही उत्तर रहेगा वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, सारनाथ में किस सम्राट का स्तंभ है? तो जल्दी से आंसर बताइए, पाँच सेकंड का समय दिया जाता है।
आई होप कि आप सभी ने इसका आंसर कर दिया होगा। सारनाथ में किस सम्राट का स्तंभ है दोस्तों? राइट आंसर रहेगा अशोक का, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, डिजिटल समाज शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ हुआ? तो राइट आंसर रहेगा गोवा में, यानी कि राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। ठीक है, बाकी इसकी PDF लेने के लिए Only Top Study App को डाउनलोड करिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिए, उसके बाद आपको करंट अफेयर PDF वाले सेक्शन में जाके PDF मिल जाएगी और 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF मिलेगी आपको, जो हमारी मास्टर PDF है। आ, हमारी website only top study dot com, हमारे व्हाट्सअप नंबर या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में आप इस PDF को ले सकते हैं। इस PDF में सारे सब्जेक्ट हैं, history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK। अभी S S C M T S का भी एग्जाम आ रहा है तो ये बेस्ट PDF रहेगी। अभी कम समय में अगर आप सब कुछ पढ़ना चाहते हैं तो इस PDF से पढ़ के जा सकते हैं, बहुत अच्छा स्कोर आप कर पाएंगे। तीनों क्लासेस के टाइमिंग को नोट कर लीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई वीडियो मिस ना हो। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।